राम राम सभी को, माइसेल्फ नवीन कुमार। जिस तरीके से आज हमने मार्केट के अंदर में देखा कि Nifty, bank Nifty, mid Nifty, ये जितने भी जितने भी इंडेक्सेस हैं वो सारे के सारे धड़ाम से गिरे हैं। कुछ तो थ्री परसेंट, कुछ फोर परसेंट, कुछ फाइव परसेंट तक गिरे हैं, जो कि थेमेटिक टाइप के फंड्स होते हैं उस टाइप के, मतलब म्यूचुअल फंड की बात नहीं कर रहे हैं, वो जो इंडेक्सेस हैं उनकी बात कर रहे हैं। तो ये इतना बड़ा धड़ाम जो मूव आया है वो भी अगले ही दिन जो कि प्राण प्रतिष्ठान हुआ है उसके अगले ही दिन इतना बड़ा मूव आना, तो ये किसी न किसी एक पावर प्ले को दिखाता है, यहाँ पर दर्शाता है कि पावर प्ले का जो काम था वो खत्म हो गया है। अब यहाँ पर इस मूव के बाद में आगे का क्या, किस तरीके से निफ्टी चल सकता है और किस तरीके से हम लोग वो आगे का जो इन्वेस्टमेंट है वो कर सकते हैं, उसके बारे में थोड़ा सा जानने की कोशिश करते हैं। और निफ्टी कहाँ तक जा सकता है और कहाँ से वापस रिवर्सल ले सकता है, देर आर चांसेस। तो टेक्निकली और थोड़ा सा फंडामेंटली भी हम जानने की कोशिश करेंगे कि क्या यहाँ पे बन सकता है। छोटा सा वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे, लंबा वीडियो इसको करने की नहीं कोशिश करेंगे। तो जैसे कि हम लोग यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर में देख पाएंगे, ये अपना इस पास में जो चार्ट है ये अपने को दिख रहा है। अब यहाँ पे हमने पहले ही एक वीडियो बना के प्रिडिक्शन करने की कोशिश किया था, जिसके अंदर हमने कहा था कि दिसंबर दो हज़ार चौबीस के अंदर में तक जो निफ्टी है वो ट्वेंटी टू थाउजेंड के आसपास में जा सकता है, बट ये तो जनवरी में ही चला गया, क्योंकि यहाँ पे क्योंकि हमने जो अंदाजा लगाया था कि बीजेपी जीत सकती है, बीजेपी जीत सकती है तो फिर बाईस हज़ार तक निफ्टी जा सकता है, there are chances. So BJP के जीतने के जो चांसेस होते हैं वो चार स्टेट्स में जो इलेक्शन थे उनमें से तीन में बीजेपी जीत गई, जहाँ पे उम्मीद भी नहीं थी वहाँ पे भी जीत गई। तो वहाँ पे एक अंदाजा लग गया कि अब बीजेपी ही कंटिन्यू रहेगी सेंटर के अंदर में, ऐसा एक अंदाजा लगा, जिस वजह से मार्केट यहाँ से आप लोग अच्छे से देख पा रहे होंगे कि ये एक बड़ा मूव, अप मूव यहाँ पर आया जिस दिन बीजेपी का रिजल्ट आया उसके अगले दिन ही ये आपको जो गैप अप ओपनिंग दिख रही है, उसके बाद में ऊपर की तरफ ही जाता गया। उसके बाद में ये एक मुझे लग रहा है कि कहीं ना कहीं जिस तरीके से जो इसने हाई बनाया है निफ्टी ने, जो कि अपने यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे इस जगह पर, यहाँ पर अगर आप मैं इसको हाई के कैंडल के ऊपर लेके जाता हूँ तो आपको यहाँ पे हाई का जो ऑप्शन दिख रहा है इस जगह पे, ये देखना आप इसको, जो कि है ट्वेंटी टू वन ट्वेंटी फोर, मतलब बाईस एक दो हज़ार चौबीस। तो बाईस एक दो हज़ार चौबीस को क्या था, प्राण प्रतिष्ठान था राम मंदिर का। तो इस चीज़ को देख के काफ़ी लोगों के मन में ये सवाल उठा कि क्या मार्केट्स फ्रीली फ्लोट होते हैं या फिर दीज आर कंट्रोल्ड. सो इसको देख के काफ़ी लोगों के शक जो है वो मजबूत हुए हैं कि हाँ, markets are not freely floating, they are controlled by big parties. So आप अपना ये धारणा बना के चल सकते हैं, कोई दिक्कत है नहीं उसमें। अब दूसरी चीज़, अब यहाँ से मार्केट जो है आगे से बाइंग आ सकती है, जो कि बड़े इन्वेस्टर्स हैं वो बाइंग का इंटरेस्ट ले सकते हैं। अब यहाँ पे एक बड़ा धड़ाम यहाँ पे मूवमेंट आया है, तो ये एक पावर प्ले एक इसको मान सकते हैं। तो पावर प्ले जो होता है उसको कहीं ना कहीं आके वापस सपोर्ट लेना पड़ता है। सो अगर ये सपोर्ट लेगा तो अब कहाँ पे सपोर्ट लेगा, जहाँ पे पहले रेजिस्टेंस का फेज था। अब ये जो एक लेवल है जो कि ट्वेंटी टू, मतलब ट्वेंटी थाउजेंड थ्री हंड्रेड के आसपास का, वहां पर एक बड़ा रेजिस्टेंस पहले मार्केट ने फेस किया, तो वहीं पर आके ही मार्केट एक बड़ा सपोर्ट ले सकता है। अब दूसरी चीज़, ये मार्केट नीचे क्यों आ रहा है, क्योंकि अभी जो बजट है वो जारी होने वाला है, जो कि अभी जनवरी के एंड में होगा। सो जैसे बजट का इंतजार अभी मार्केट करेगा, तो बजट के अंदर में किस तरीके से अच्छी घोषणाएं गवर्नमेंट करेगी, तो उसके अकॉर्डिंग मार्केट आगे का मूव लेने वाला है। अब यहाँ पे जो बीजेपी है उसके जीतने के जो चांसेस हैं वो बने हुए हैं, अच्छे खासे बने हुए हैं। मार्केट को पूरा लग रहा है ऐसा कि मार्केट में बीजेपी आएगी, मतलब कंटिन्यू रहने वाली है, ऐसा मार्केट को लग रहा है। जिस तरीके से राम मंदिर बन गया है, ऊपर से तीन स्टेट, चार फोर स्टेट्स में जो इलेक्शन हुआ उसके अंदर तीन में धड़ल्ले से जीत जाना, अच्छे सीट्स के साथ में, वो भी बिना किसी दिक्कत के। सो ये जो कॉन्फिडेंस है उसको मजबूत करता है ये चीज़। सो अब गवर्नमेंट फेवरेबल है, गवर्नमेंट अपने फेवर में है, बजट का इंतजार कर रहा है, तो बजट को अब यहाँ इस लेवल के ऊपर में भी अगर ये सपोर्ट ले लेता है तो यहाँ पे भी ले सकता है, there are chances. अगर इस लेवल को तोड़ देता है तो फिर ये अगला लेवल, ये वाला जो लेवल है twenty, twenty thousand three hundred. मैं मानता हूँ कि अगर मार्केट twenty thou-, twenty thousand three hundred के आसपास आता है तो उसके बाद में एक अच्छा मूव दे सकता है फ्यूचर के अंदर में। यहाँ पर एक अच्छी इन्वेस्टिंग अपॉर्चुनिटी अपने को देखने को मिल सकती है अगर ये 20,300 के आसपास में आ जाता है तो। क्यों इसका मैं मान, मान के चलता हूँ कि इसके पीछे मल्टीपल रीजंस हैं। एक तो ये रेजिस्टेंस, बड़ा रेजिस्टेंस जो फेज है, सपोर्ट टेक्निकली वहाँ पर आ जाएगा। यहाँ पर तो फिर भी एक बड़ा रेजिस्टेंस फेज नहीं मिलेगा क्योंकि ये एक जो गैप अप ओपनिंग, क्योंकि मार्केट यूजुअली क्या होता है जब अचानक से बढ़ता है किसी दिन, जब कभी भी मार्केट अचानक से बढ़ता है तो उसको वापस कंप्लीट करने के लिए वो एक बार नीचे की तरफ में जरूर आता है। सो वो जो गैप ओपन हो जाता है उस गैप को बंद करने के लिए मार्केट एक बार वापस नीचे ऊपर, मतलब नीचे की तरफ में आता है। सो अगर उसको बंद किए बिना अगर ऊपर चला जाए तो फिर दिक्कत वहाँ पे फ्यूचर में वापस मार्केट के गिरने के चांसेस रहते हैं। सो एक तो ये इसका, अगर ये इसको गैप को फिल कर देता तो अच्छी चीज़ है वो। नेक्स्ट जो अलग रीजंस हैं जो कि अपने अगर देख पाएंगे कि जो पी है, जो पी क्या होता है, पी होता है कि कंपनियां जो कि nifty 50 जो के अंदर में जो कंपनियां इंक्लूडेड हैं वो कमाई कितनी कर रही हैं। सो आज के दिन जो निफ्टी का 50 का जो पी चल रहा है वो, अ, जो चल रहा है वो लगभग लगभग 21-22 के आसपास में चल रहा है। सो बेसिकली अगर मार्केट वापस 20,000 के आसपास में आ जाता है, सो नि-, इसका जो निफ्टी का जो पी होगा वो 21.5 के आसपास में है, जो कि अगेन एक फेवरेबल सिचुएशन बन जाती है मार्केट के और ऊपर जाने के लिए। अगर आप पास्ट के अंदर में देख पाएंगे तो मा-, जो निफ्टी का जो पी है, पी स्टेबल रहना चाहिए, या फिर पी जो होता है वो अगर 20 का पी है इसका मतलब 5% के आसपास में कम, जो मार्केट जो nifty 50 है वो कमाई कर रही है, जो nifty 50 जो कंपनी है वो 5% के आसपास में कमाई कर रही है सालाना। और म-, और जो बॉन्ड यील्ड होता है जहाँ पे सेफ पैसा माना जाता है, बॉन्ड्स के अंदर में सेफ पैसा माना जाता है, तो जो बॉन्ड का यील्ड होता है मतलब बॉन्ड्स में जो कमाई हो रही है वो 7.5% के आसपास आज के दिन कमाई हो रही है। और मार्केट में जो कंपनियां nifty 50 है वो कमाई कर रही है 5%। तो यहाँ पर लोग जो ज़्यादातर जो बड़ी, जो बड़-, बड़ा पैसा है जिसकी वजह से मार्केट भागता है, वो क्या कोशिश करेगा, वो यही कोशिश करेगा कि हमको पैसा उस जगह लगाना जहाँ पे इनकम ज़्यादा होने के चांसेस होते हैं। अब यहाँ पे अगर निफ्टी ऊपर चला जाता है तो वहां पर क्या होगा, पी बढ़ जाएगा, पी बढ़ जाएगा तो कमाई कम हो जाएगी, कम हो जाएगी तो फिर जो पैसा है वो फ्लो होना स्टार्ट हो जाता है बॉन्ड की तरफ में। अब जैसे ही पी नीचे आएगा तो पी नीचे, मार्केट नीचे आएगा, मार्केट नीचे आएगा तो पी नीचे आएगा, पी नीचे आएगा तो जो बॉन्ड यील्ड की तरफ मतलब जो सेफ इन्वेस्टमेंट होता है जहां पे पैसा फ्लो करता है वहां से वापस मार्केट की तरफ फ्लो करना चालू कर देता है। सो जो पी है रेशियो, जो ये पी रेशियो है ये अगर वापस से 20,000 के आसपास में आ जाएगा, सो 20 के आसपास में या 21, 21 एंड हाफ के आसपास में जाता है, तो अगेन मार्केट में मनी फ्लो होना चालू हो जाएगा stock market की तरफ में, राइट। इसी के साथ में एक पीबी रेशियो और होता है जिसको हम बोलते हैं कि कितना ऊपर चल रहा है, मतलब जितनी nifty 50 में जो कंपनी है उनका वैल्यूएशन है, जितना उनका वैल्यू है, नेटवर्थ है, उसके कितना ऊपर उनका प्राइस चल रहा है। सो ओवरऑल nifty 50 का कितना ऊपर प्राइस चल रहा है nifty 50 का जितना नेटवर्थ है उसके हिसाब से। तो यहाँ पे थ्री एंड हाफ का जो प्राइस है वो सबसे बेस्ट यहाँ पे देखा गया। पास में भी अगर आप उठा के देखें three and three and half के आसपास के जो प्राइस होता है, पीबी रेशियो होता है, वो सबसे बेस्ट देखा गया है। सो उसके जैसे ही वहां पर आता है तो मार्केट एक ऊपर मूव, नीचे मूव, ऊपर की तरफ मूव लेने के ज्यादा चांसेस रहते हैं, मतलब एवरेज पीबी माना गया 3.5 का। तो अगर ये वापस 20,000 के आसपास में आता है तो अगेन जो पीबी रेशियो है जिस तरीके से आप लोग देख पाएंगे वो वापस 3.5 के आसपास में आ जाएगा, तो वहाँ से एक अगेन अप मूव के चांसेस रहेंगे। हाँ, अगर उससे पहले भाग जाता है तो अगेन हमें थोड़ा सा कॉन्फिडेंस नहीं कम रहेगा कि कब करेक्शन ले ले मार्केट। तो अगर 20,000 के 300 के आसपास से आके वापस अप मूव देता है तो फिर हमें एक थोड़ा सा कॉन्फिडेंस रहेगा मार्केट यहाँ से ऊपर की तरफ जाएगा, चांसेस हैं, ज़्यादा हायर चांसेस हैं, राइट। तो ये एक मल्टीपल रीजंस हैं। एक तो बजट का इंतजार, दूसरा अभी 24 में बीजेपी के जीतने के चांसेस बहुत अच्छे खासे हैं, मल्टीपल इन्वेस्टमेंट्स, एफ I के इन्वेस्टमेंट्स इंडिया के अंदर में आ रहे हैं, मल्टीपल बड़ी बड़ी कंपनियां इंडिया के अंदर में इन्वेस्ट कर रही हैं, मिडल मैन का आज के दिन इंडिया काम कर रहा है, सो इकोनॉमिक बहुत इकोनॉमी बहुत स्ट्रॉन्ग बनती जा रही है इंडिया की। इसी के साथ में मार्केट के अंदर जो, जो कंपनियों की कमाई है वो कमाई इंक्रीज हो रही है, जिसकी वजह से पी रेशियो और पीबी रेशियोज हैं वो नीचे की तरफ में शिफ्ट हो रहे हैं, जिसकी वजह से जो stock market का जो चांस है ऊपर जाने का अगेन वो ऊपर जाने की तरफ में बढ़ जाता है। और टेक्निकली भी 20,000 के ऊपर में एक बहुत अच्छा सपोर्ट मार्केट को देखने को मिल रहा है। सो मैं मानता हूं कि 20,300 के आसपास में अगर मार्केट आता है तो बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी री इन्वेस्टिंग की अपने stock market में देख सकते हैं। अगर मार्केट किसी टाइप से अगर इस लेवल से भी अगर स्टेबल हो जाता है जो कि ट्वेंटी वन थाउजेंड के आसपास में है और बजट अच्छा आ जाता है बहुत ही अच्छा, तो फिर कई बार ऐसा भी होता है कि ये जो गैप्स हैं इनको अनफिल फुलफिल किए बिना ही मार्केट भाग जाता है। There are chances वो पहले पास में देखे गए हैं। अगर आप पास में हिस्ट्री उठा के देखेंगे तो आपको मिलेंगे गैप्स काफ़ी अनफिल्ड फील्ड भी मिलेंगे, right. So that's all our view is about Nifty. And आप इसके बारे में क्या सोचते हैं कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। एंड अगर आपको कोई क्वेरी होती है मन में तो आप वो पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में। आप हमारा Telegram Channel भी ज्वाइन कर सकते हैं, link is in the comment and description. And see you tomorrow. Ram Ram.